नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि दिल्ली में सरकारी टीचर कैसे बने। इसके अंतर्गत दोस्तों हम देखेंगे कि दिल्ली में आप प्राइमरी टीचर कैसे बन सकते हैं और दिल्ली में आप टीजीटी टीचर कैसे बन सकते हैं और पीजीटी टीचर आप कैसे बन सकते हैं, इन सभी के बारे में देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले हम प्राइमरी टीचर के बारे में देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, दिल्ली में प्राइमरी टीचर अगर आपको बनना है तो सबसे पहले आप जो है ट्वेल्थ कंप्लीट करिए किसी भी स्ट्रीम में पचास प्रतिशत अंकों के साथ में। साथ में दोस्तों एक आपको डिप्लोमा कोर्स करना पड़ेगा, चाहे तो आप डीएड कर सकते हैं अथवा डीएलएड कर सकते हैं या फिर आप जो है बीएलएड भी कर सकते हैं। तीनों में से कोई भी एक आप कर सकते हैं या इसके समकक्ष कोई अन्य डिप्लोमा कोर्स है तो भी आप कर सकते हैं। आपकी स्टेट में इसे जिस नाम से भी जाना जाता है तो आप उसे कर सकते हैं, कोई समस्या नहीं है। इसके साथ में दोस्तों आप जो है सीटेट क्वालिफाई होने चाहिए, सीटेट पेपर फर्स्ट जो है क्वालिफाई होने चाहिए। इतनी चीज़ें दोस्तों आपके पास हैं तब आप जो है प्राइमरी टीचर के लिए दिल्ली में योग्य हैं और जब कभी वैकेंसी आएगी तो उसमें आप फॉर्म अप्लाई कर दीजिए और उसका एग्जाम आप देकर अच्छे नंबर लाकर उसमें सिलेक्ट हो जाएंगे। उम्र की बात करें दोस्तों तो कम से कम जो है इसमें अधिकतम की अगर बात करें तो अधिकतम जो है तीस वर्ष होनी चाहिए। तीस वर्ष से ज़्यादा जनरल की उम्र नहीं चाहिए। जनरल की बात कर रहे हैं दोस्तों, जनरल की उम्र तीस से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और अदर ओबीसी है अगर जो है तो तीन वर्ष की छूट रहेगी और एस सी एस टी है तो पाँच वर्ष की छूट रहेगी। अदर स्टेट की बात करें दोस्तों तो अदर स्टेट इसमें पूरी तरह से एलिजिबल है। आप भारत के किसी भी राज्य के निवासी हैं तो आप इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और प्राइमरी टीचर बन सकते हैं। योग्यता जो हमने बताई है वही इसमें रहेगा, ठीक है, सभी के लिए। इंटरव्यू दोस्तों इसमें नहीं होता है, केवल रिटन एग्जाम के आधार पर आपका चयन इसमें हो जाता है, ठीक है दोस्तों। इसके अलावा भी अगर आपने जो है ग्रेजुएशन के आधार पर आपने कोई डिप्लोमा कोर्स किया है तो भी आप इसमें एलिजिबल हैं, कोई समस्या नहीं है। चलिए अब नेक्स्ट देख लेते हैं दिल्ली टीजीटी के बारे में। देखिए दोस्तों, इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले तो अपना आप ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लीजिए। किसी भी स्ट्रीम में आप बीए, बीएससी, बी कॉम कुछ भी कर सकते हैं। इसके साथ में दोस्तों आपको अपना बीएड भी कंप्लीट करना है। बीएड कंप्लीट करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आपको सीटेट पेपर सेकंड क्वालिफाई करना पड़ेगा। इतनी चीज़ें दोस्तों आपकी क्लियर है तो आप जो है दिल्ली में टीजीटी बनने के लिए योग्य हैं। इसके बाद जब भी टीजीटी की वैकेंसी दिल्ली में आएगी तो आप जो है इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और उसमें सिलेक्ट हो सकते हैं। इसमें भी दोस्तों कोई इंटरव्यू नहीं होता है। और मैक्सिमम एज की बात करें तो इसमें टीजीटी के लिए बत्तीस साल है जनरल कैंडिडेट के लिए, और ओबीसी के लिए तीन साल की छूट है और एससी के लिए, एससी एसटी के लिए पाँच साल की छूट है। चलिए नेक्स्ट अब हम देख लेते हैं दोस्तों दिल्ली पीजीटी के बारे में। देखिए दोस्तों, दिल्ली में पीजीटी टीचर बनना है तो सबसे पहले तो आपको अपना पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट करना है। उसके साथ में आपके पास बीएड की डिग्री होना ज़रूरी है।
अगर इतनी चीज़ें आपके पास हैं तब आप जो है पीजीटी के लिए योग्य हैं। इसके लिए दोस्तों कोई भी सीटेट की आवश्यकता इसमें नहीं है और इसमें साथ में कोई भी इंटरव्यू भी नहीं होता है। बस पोस्ट ग्रेजुएट रहें और बीएड की डिग्री आपके पास है तो आप जो है डायरेक्ट पीजीटी का एग्जाम दे सकते हैं। जब कभी वैकेंसी निकलेगी तो इसके एग्जाम में बैठ जाइए और अच्छे नंबर लाकर लाकर आप इसमें सिलेक्ट हो सकते हैं। ठीक है, साथ में दोस्तों बात कर लेते हैं उम्र की, तो इसमें मैक्सिमम उम्र जो है जनरल के लिए 36 साल निर्धारित है और ओबीसी के लिए तीन साल की छूट या एससी के लिए पाँच साल की छूट रहती है। इतनी चीज़ें दोस्तों महत्वपूर्ण चीज़ें हो गई। इसके अलावा भी अगर कुछ और बात करें कि जैसे कि आपने केवल पोस्ट ग्रेजुएशन अगर किया है, बीएड आपने नहीं किया है, तो आपको एक मौका इसमें मिल सकता है। जैसे कि अगर आपके पास ट्वेल्थ ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन में आपने फर्स्ट डिवीज़न से पास किया है और आपने बीएड अभी नहीं किया है, तब भी आप इसमें फॉर्म भर सकते हैं। लेकिन जो है सिलेक्शन के बाद आपको बीएड करना ही पड़ेगा, तो उसके लिए आपको तीन साल का समय भी इसमें दिया जाता है। ठीक है ना। तो ये चीज़ें महत्वपूर्ण चीज़ें थी दोस्तों। आशा है कि ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। इसके अलावा भी आपके मन में कोई डाउट हो तो कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। वीडियो देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद।